इंद्रजीत, सबसे पहले मैं आपकी तरफ ही रुख कर रहा हूं क्योंकि महाराष्ट्र में इस सबसे ज्यादा हलचल, सबसे ज्यादा खबरें और सबसे ज्यादा विवाद कहीं देखने को मिल रहा है शपथ ग्रहण समारोह के बाद या फिर कहें मंत्रिमंडल के ऐलान के बाद, वो महाराष्ट्र है। तो अभी क्या अपडेट है आपके पास? प्रफुल्ल पटेल मान गए हैं इस बात को लेकर या अभी भी वो नाराजगी, वो दर्द साफ तौर से अभी भी है, बना हुआ है?
रवि, अभी तक नाराजगी कायम है और आज एनसीपी, दोनों एनसीपी जो बनी है, दो एनसीपी बनी है, उनका स्थापना दिवस है और दोनों एनसीपी का आज कार्यक्रम है और इस कार्यक्रम के दौरान सीनियर नेताओं की बैठक भी होगी। अगर Ajit Pawar गुट की बात करें तो शनमुखानंद हॉल में उनकी बैठक है, अगर शरद पवार गुट की बात करें तो अहमदनगर में बैठक है। सबसे बड़ी बात यह है कि Ajit Pawar खेला करने की स्थिति में इस समय नहीं है, उनके साथ खुद खेला हो रहा है, क्योंकि आप देखिए कि लोकसभा चुनाव में उनका एक सांसद जीता है, पहले उनको सिर्फ चार सीटें मिली थी, उससे उनके जो पार्टी के नेता कार्यकर्ता नाराज थे। अब सिर्फ एक सीट पार्टी जीती है और इसके बाद जब मिनिस्ट्री की बारी आई तो मिनिस्ट्री में भी दो नेताओं में ठन गई थी। बताया जाता है कि सुनील तटकरे भी चाहते हैं मंत्री बनना, इसके अलावा प्रफुल्ल पटेल भी मंत्री बनना चाहते हैं, प्रफुल्ल पटेल कैबिनेट मंत्री बनना चाहते हैं। इस बीच आज अगर बात करें तो आज बैठकों का दौर जारी है। एनसीपी शरद पवार गुट की तरफ से कहा जा रहा था कि सत्रह से अठारह विधायक Ajit Pawar गुट के उनके संपर्क में हैं। इस पे डिसीजन आज एनसीपी शरद पवार गुट ले सकता है कि कितने विधायकों को पार्टी में वापस लिया जा सकता है या नहीं लिया जा सकता है, क्योंकि कई सारे नेता ऐसे भी हैं, उनका मानना है कि जो लोग आ रहे हैं सबको अपनी पार्टी में वापस लेना ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि शरद पवार गुट ने अगर लोकसभा चुनाव की बात करें तो जो आठ सांसद उनके जीते हैं उनमें छः ऐसे लोग हैं जो पहली बार चुनाव लड़े थे या पहली बार सांसद का चुनाव लड़े थे, वो जीते हैं। तो कई नेताओं का ऐसा मानना है कि हम पुराने लोगों पर दाव न लगाकर नए लोगों पर दाव लगाएं। तो कहीं ना कहीं जो मुश्किलें हैं वो Ajit Pawar गुट की बढ़ी हुई हैं। दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे गुट की तरफ भी आज, आज बैठक चल रही है, क्योंकि उनका भी परफॉर्मेंस महाविकास अघाड़ी में उतना अच्छा नहीं रहा है। इक्कीस सीटें लड़ने के बाद नौ सीटें जीते हैं, तो कहीं ना कहीं जो परफॉर्मेंस महाविकास अघाड़ी का रहा उसमें उनका परफॉर्मेंस कम रहा है। इसको लेकर उनकी बैठक है और ये भी देखना होगा कि आगे उनकी बार्गेनिंग पावर कैसी रहती है। और महाराष्ट्र पर सबकी नज़र इसलिए भी है क्योंकि चार महीने में ही विधानसभा चुनाव के लिए चुनाव आचार संहिता लगनी है। यही कारण है कि आज बैठकों का दौर पूरे महाराष्ट्र में जारी है और अब देखना यह है कि ये जो राजनीति है किस करवट जाती है। रवि।
ठीक है।